First day, पहिलो दिन, बोल चालमा अभिवादन का वाख्य. उशाकाल देखी, लेर दिमसो बारा बजे सम्मा, नमस्ते हजुर्बा, गोड मॉर्निंग ग्रेंपा, नमस्ते पिताजी, गोड मॉर्निंग डैड, नमस्ते छोरा, गोड मॉर्निंग माई सन. मद्धे बारा बजे देखी, साजा तीन बजे सम्मा, नमस्ते हजुर्बा, गोड मॉर्निंग ग्रेंड मा, नमस्ते आमा, गोड आफ्टनून मम्मी, नमस्ते छोरी, गोड आफ्टनून डियर. साजा तीन बजे पोछे, नमस्ते काका, गोड इवनिंग अंकल, नमस्ते काकी, गोड इवनिंग आउंटी, नमस्ते छोरी, गोड इवनिंग माई चाइल्ड. राती विदाई को बेला, शुब रात्री, गोड नाइट, दिनमा, उने बेला, लवता स्रीमान, आजा, लाई विदा, गोड डेट तू यू सर. बेट घाट को बेला, तपाई संगा, बेट हुदा, उसी लागयो, प्लेश टू मीट यू. बिदाई को बेला, लवता बिदा नानी हो, गोड बाई चिल्रन, तपाई लाई पनी बिदा, बाई बाई, बिदा प्रिये, फेर्वेल माई लाव, लवता फेरी भेटाउला, ओप टू सी यू अगेन. अंग्रेजी मा, ग्रेंड फादर लाई संचेप मा, ग्रेंड पा बनेंचा, फादर का लागी, डैड या, डैडी शब्द हरुको प्रियोग पनी गरींचा, ग्रेंड मदर लाई संचेप मा, ग्रेंड पा बनेंचा, मदर का लागी, मम्मी शब्द को प्रियोग पनी अंग्रेजीमा काका, जेठाबा, मामा, सानाबा, फुफाजिव सबैलाई अंकल वनिन्छा काकी, जेठियामा, माईजिव, सानीमा, फुफु, सबैलाई आंट या आंटी वनिन्छा कुनेपनी पुरुसका लागी आधर सूचक शब्द सर प्रियोग गरिन्छा कुनेपनी महिला को लागी आधर सूचक शब्द मैडम प्रियोग गरिन्छा काका, मामा, सानाबा या फुफा जिव, पटिको भाई या बहिनिको लागी पनी कजन शब्द प्रियोग गरिन्छा पतिलाई हाजबेंट संछेप माँ हभी बनिन्छा अंग्रेजी सीखना को लाई, पेज लाई, फॉलो और वीडियो लाई, शेर गरनू होला सेकेंड, दोसरो दिन, अंग्रेजी मा नेमलिख्त शब्द हरू मनमा नई दोर्यावनु होस इस शब्द हरू रूप मा समस्त अंग्रेजी मा जाती को सिष्ट चार लुके को छा अंग्रेजी बासा मा अत्यांत मैत्पून शब्द होन प्लीज, कृपिया, काइंडली, दयालू, सौरी, माफ गरनू होस नो मैंचन, उलेक छाइना ठैंक्स, धन्यवाद, अलाव मी, मलाई अनुमती दिनू होस एक्सक्यूज मी, मलाई माफ गरनू होस इट्स माई प्लेजर, यो मेरो अहो भागे हो वेलकम, स्वागच्छा, आफ्टर यू, हजूर पछी, पाडन, माफ गरनू होला केही शिष्टचार वाक्य, सम पोलाइट फ्रेजिस मैले, भेड गरने समय दिये को थिये तरा माँ आउना सकीना, मलाई समा गरनू होस I am sorry, I couldn't make it that day मा निर्धारित समय मा आउना सकीना, तेसका लागी शमा गरनू होस I am sorry, I couldn't make it in time शमा गरनू होला, मलाई आउना धीलो भायो I am sorry, I got little late मेरा तरफा बटा शमा मागी दिनू होस Please beg my apologies गलती ले इस्तो भायो छमा गरनू होला It was all by mistake, please excuse me मा धेरेई दुखी छू, I am very sorry छमा गरनू होला, मैले तपाई को काम मा विगन पारे Sorry to have, disturbed to you छमा गरनू होला, I beg your pardon तपाई को अनुमती का साथ भनना चाहांचू Allow me to say किर्पिया ध्यान दिनू होला May I have your attention, please इसलाई आफनाई चीज समझनू होस It's all your के मलाई बोलने अनुमती दिनू होन छा Will you please permit to speak? इसमर निये, to remember नेपाली मा मध्यम पुरुष मा आदर प्रकट गरना को लागी तरा तिनी को ठाउमा तपाई को परियोग होन छा तरा अंग्रेजी मा तपाई रा तपाई को तिनो तिने वटा लागी यू सब्दा को परियोग गरीं छा जस्तेई, तपाई लाई के जाहीं छा What do you want? तेस्तेई प्रकारले, नेपाली मा अन्ने पुरुष मा आदर को द्रिष्टी उनी को ठाउमा उहां को परियोग होन छा जस्तेई, उहां राती आउना सकनू हुन छा He may come at night छमा मागने, अर्थ मां अंग्रेजी मां केही शब्दा छन जुन कुराकानी मां वेवार हुन छन इस शब्द हरू का वास्तिविक अर्थ यहां दिये का छन Excuse, छमा गरनू यो साधारन अर्थ मां परियोग हुन छा Forgive, दंडिद गरने भावना लाए सधे को लागी निकाल दीनू, हर्दे लाए छमा गरी दीनू जस्ते मानिसले गलती गर्चा परमातमाले छमा गर्चन Pardon, अपरादी लाई दिये को दंडा, भोगबाटा मुक्त गरना Mistake, गलती ले जुन वास्तवमा होईना, तेसलाई यो भन्ने समझानू Apologize, गलती सविकार गर्णू Sorry, I am sorry, मां दुखित छू, अर्थाद मालाई खेद छा अंग्रेजी सिहना को लाई वीडियो लाई Share रा चैनल लाई पोलो गर्णू अला Third day, तेसरो दिन, भाव बोधग, exclamation अंग्रेजी धेरे भाव पून भासा हो, इसमा साना कुरालाई धेरे मैत पून बनाईरा पेश गरिन छा इसमा मानिस हरू का विश्म यादी बोधग, भाव का साथ पूरा गर्ने धेरे आदत छा इसता वाके बोलना मा जाती सरल लागद छा, ठट्टा ठट्टा नहीं इवाके बोलने अभ्यास गर्नू होज अनि उच्चित समय मा इवाके हरू को प्रयोगर्नू होज अंग्रेजी बोल्चाल मा तपाई मा सवभाविक्ता को गुण आई हालने छा मार्वेलेस वा वा, वेल डन, सेब्बास, ब्यूटिफुल अति सुन्दर, हे, अरे, माई गौड, हाय, ओ गौड, हरे राम ओ गौड, हरे राम, डन, वंडर्फुली, तपाई लेता कमाल गर्नू भायो, अफ कॉस, नी संदे, थैंक गौड, भगवान लाई धन्यवाद, बी गौड्स ग्रेस, भगवान को कृपाले, मे गौड ब्लेस यू, भगवान ले तपाई को मंगल गरुन, सेम तू यू, हाव सेड, बड़ो दुख दायक, हाव जॉइफुल, बड़ो खुशी को कुरा, वट अ ग्रेट विक्टरी, कति ठुलो विजे, हेलो लिशन, सुन्नु होस, हरी अप, प्लीज, चटपट करनु होस, हाव टेरिबल, कस्तो भयानक, हाव डिस्ग्रेसफुल, कस्तो अपमान को कुरा हो, हाव एब्जड, बड़ो नचाहिदो कुरो, हाव डेर ही, उसको एत्रो हिम्मत, हाव सुइट, कस्तो माया लाग दो, हाव लवली, कति सुन्दर, हाव डेर यू से दैट, एसो भनने ती मि लाई हिम्मत कसरी भायो, हारी अप, छीटो हिंडनु होस, कोईट पिलीज, चुप लागनु होस, यस इट इस, भो तेसाई हो, रियली साच्चे, इस इट होरा, थैंक्स, धन्यवाद, थैंक्यू, धन्यवाद, फुर्रा, आई हैव वन, आहा मैले मैज जीते, फोर यूर गुड हेल्थ, सपाई को सस्थका लागी, कॉंग्रेचुलेशन्स, बधाई, वाट नॉंसेंस, कति वाहियात, वाट आर शेम, कति सर्म को कुरा हो, हाव ट्रैजिक, कति दुखा को कुरा हो, वाट आर सर्प्राइज, के आश्चार्य, वंडर्फुल, आश्चार जनक, हाव डिस्गस्टिंग, छी छी, बी वेयर, कबरदार, वाट आ पिटी, कति दुखा को कुरा हो, वाट आ आईडिया, कति रामरो बुद्धी, वेलकम सर, स्वागच्छा स्रीमान, अंगरीजी सिहना को लाई, वीडियो लाई, शेर रव चैनल लाई, फॉलो गरनू ओ वाक्यांच, forms of small species, अंगरीजी मा एउटापून वाके का इस्थान मा वाक्यांच अथवा, एक दुई सब्दले काम चलाऊना सकिन छा, उधारन को रूप मा, yes sir, या no sir, very good sir, आदी, वाक्यांच, एती धेरे प्रचलिच्छन की, अंगरीजी बोलना रा बुजना इच्छु अत्यंत आवशक छा, इवाक्यांच धेरे सारल पनी छन, किना भन इव्यकरण का जटिल नियम हरू बांधिये का चैनन, भर्खरे आउँ देछु, just coming, धेरे राम्रो, very well, सबै ठीक छा, it's fine, तपाई को इच्छा, as you like, बस रहना दिनु होस, that's enough, अच्छा, okay, किना होईना, why not, भोली भेटाउला, see you tomorrow, हो अफ्षे, yes by all means, तेरे भायो, too much, हजूर सर, yes sir, होईना पटक के होईना, no not at all, कुने कुरा चैना, never mind, विशेश कही चैना, nothing more, कुने खास कुरा चैना, nothing special, स्वागच्छ, welcome, भरोशा राखनु होस, rest assured, लौता बीदा, goodbye, तपाईलाई पनी बीदा, bye-bye, अलिकति पनी होईना, not the least, आदे सूचक वाक्य, sentence of order, आड़ा, stop, भाना, speak, सूना, listen, यहां पर्खा, wait here, एता आउ, come here, एता हेरा, look here, यो लेव, take it, नजेक आउ, come near, भाहिरा पर्तिक्षा गरा, wait outside, माथी जाउ, go up, तला आउ, go down, तयार हुनू, be ready, चुप लागा, keep quiet, सावधान रहनू होस, be careful, विस्तारे, जाउ, go slowly, तुरंता, जाउ, go at once, यहां आड़ा, stop here, सीधा जानू होस, go straight, पारा जानू होस, go away, रामरे सफा गरनू होस, clean properly, न जानू होस, don't go, न बिर्शानू होस, don't forget, यो न भतकाउ, don't break it, फेरी कोसेश गरा, try again, सुरु गरनू होस, go ahead, न हला, don't move, 5th day, माचो दिन, वर्तमान काल, present tense, अंगरीजी भासा मां वर्तमान काल को क्रिया लाई चार भाग मां बानिये को छा, राम पड़ चा, राम इस्टडीज, राम पड़ दे चा, राम इस्टडीग, राम ले पड़ेओ, राम हैस्टडीड, राम बिहान देखी पड़ी रहे को छन, राम हैस बीन इस्टडीग सिंस मॉर्निंग, यहां पर्थम वाक्य मां क्रिया वर्तमान काल को तचा तरह काल निश्चिच चाईना राम इस्टडीज राम पड़ चा तरह था चाईना कती बेला पड़ देचा दोसरो वाक्य मां राम इस्टडीज राम पड़ देचा वर्तमान काल को क्रिया चली रहे को चा तेशरों वाक्य मा राम has studied राम ले पड़यो अर्थात क्रिया भई सके को छा तरा धेरे समय बीते को चोथों वाक्य मा राम has been studying since morning राम बिहाना देखी पड़ी रहे का छन अर्थात क्रिया एक निश्चिस समय देखी चली रहे को छा वर्तमान काल का यी चार भेद लाई क्रमश, present indefinite, present continuous, present perfect रा present perfect continuous भनींचा present perfect लाई नेपाली मा आसंत भूत पनी भनींचा वर्तमान काल present tense राम के तीमी अंग्रेजी पढचाऊ? राम, do you read English? श्याम, हो मां अंग्रेजी पढचाऊ? श्याम, yes I do राम, के लता तीमीर घर मां आउचेन? राम, दस लता कम टू योर हाउस? श्याम, हो उनी कहिले काहीं आउचेन? श्याम, yes she comes sometimes. राम, के अरू मित्रपनी तीम्रो मां आउचेन? राम, do other friends also come to you? श्याम, हो अरू मित्रपनी मेरो मां आउचेन? श्याम, yes other also come. राम, के तीमी पोखारा बहच्चाऊ? राम, do you stay in पोखारा? श्याम, होई ना मां काठमांडू बहच्चू? श्याम, no I stay in काठमांडू. वर्तमान काल, present tense is our aim. बाला, के तीमी लेख होजे को पुष्टक यही हो? बाला, is the book you are looking for? बाला, हो मैलेख होजे को यही हो? बाला, yes this is it. बाला, के कमला तेही पुष्टक पड़ दे छिन? बाला, is Kamla reading the same book? माला, होई ना तियो आरके कुछ तक हो? माला, no that is different one. बाला, के तीमी अहिले बाजार जान दे छो? बाला, are you going to market now? माला, होई ना मा बजार जानना? माला, no, I am not. बाला, के तिम्रा बुवा सरकारी नौकरी गरनू हुन्छा? बाला, is your father in government service? माला, होई ना मेरो बुवा व्यपारी हुनू उन्छा? माला, no, he is a businessman. बाला, के तिम्रा भाई कुने परिक्षा को तैयारी गर्दे छन? बाला, is your brother preparing for some examination? वर्तमान काल, present tense, has, र, have. मोहन, के तिमीले राधाहिलाई कुने पतर लिखे हू? मोहन, have you written any letter to राधा? सोहन, हो मैले उनलाई लेखें? सोहन, I have written to her. मोहन, के उनले पतर को जवाब देन? मोहन, has she replied to your letter? सोहन, होईना उनले देनन? सोहन, no, she hasn't. मोहन, तिमीले खाना खायो? मोहन, have you taken your meals? सोहन, होईना मैले बिहाना को खाजा पेट भरी खायको थिये? सोहन, no, I had a heavy breakfast in the morning. मोहन, तिमी उनको घर मा गय का थियो? मोहन, did you go to his place? सोहन, होईना अबा मलाई जानू छा? सोहन, no, I have yet to go. वर्तमान काल, present tense, has been, have been. श्याम, बिहाना देखी तिमी के गरी रएको चाऊ? श्याम, what have you been doing since morning? गोपाल, मा बिहाना देखी यो पुस्तक पड़ देचू? गोपाल, I have been reading this book since morning. श्याम, के ही जो देखी यहाँ पनी वर्षा भाही रहेको चा? श्याम, has it been raining here also since yesterday? गोपाल, हो बर्षा भाही रहेको चा, तरा बीज-बीज मा? श्याम, के पानी धेरे बेर देखी उमले देखी चा? श्याम, has the water been boiling for long? गोपाल, होई ना अहिले केही बेर देखी उमले देखी चा? गोपाल, no, it has been boiling only for a little time. वर्तमान काल, present tense. इसमार नेया, तू रिमेंबर. तीमी पत्र लेख दे चाहू? यू writing a letter. तीमी ले पत्र लेखे का चाहू? यू have written a letter. यू दुबै सकारात्मक, अफर्मेटिव वाक्य हुन, यू वाक्य लाई नाकारात्मक, नेगेटिव रा पर्शनवाचक, इंट्रोगेटिव वाक्य हरूमा एस परकार परिवर्तन गरना सकीन छा. नाकारात्मक, नेगेटिव, यू आर नोट राइटिंग आ लेटर. तीमी ले पत्र लेख दे नौ? यू हैव नोट रिटन आ लेटर. तीमीले पत्र लेहे का छाई नौ? पर्शन वाचक, इंट्रोगेटिव, आर यू राइटिंग आ लेटर? ये तपाईले पत्र लेख दे हुन हुन छा. हैव यू रिटन आ लेटर? चिठ्थी लेखनू भायो? तपाईले देखनू भायो. साकारात्मक वाक्य हरू लाई, नाकारात्मक वाक्य बनाउना का लागी, साहय क्रिया, आर हैव का पुछी, नौट जोडनू. पर्शा इसते प्रकार ले प्रशन वाचक वाक्य हरूमा, स प्रशन बाटा हमीले के सिख्यो भने प्रजेंट कंटीनिवे टैंज रा प्रजेंट पर्फेक्ट टैंज मा साकारात्मक नाकारात्मक तथा प्रशन वाचक वाक्य सजीले बनाउने सकिन छाूमा, सिक्स्थ डे, छठो दिन, भूत्काल पास्ट टैंज, अंग्रेजी भासा बनाउने सक्रक्ति मा भूत्काल को करियालाई पनी वर्तमान जही प्रमुए चार भागमा विबाजित गरिये को छाूण। पहिलो राम Istudied. राम ले पड़े। दूशरो राम Was Studying राम पड़ी रहे को थीो। तीसरो राम HAD Studied. राम ले पड़े को थियो चौथो राम हैड बीन इस्टडिंग सिंस मौर्निंग राम बिहान देखी पड़ दे थियो राम इस्टडिड राम ले पड़े येस बटा के ज्याद हुन्छा भने क्रिया अतीत को समयमा पूरा भयो भने कुरो निश्चित रूपले भनना सकी देईना पास्ट इंडेफिनाइट राम बवास इस्टडिंग राम पड़ी रहे को थियो येस बटा क्रिया जारी थियो समाप्त भय को थियेना भने ज्याद हुन्छा पास्ट कंटिनियोज राम हैड इस्टडिड राम ले पड़े को थियो अर्थात क्रिया देरेई अगाडी पूरा भय को थियो पास्ट पर्फेक्ट राम हैड बीन स्टडिंग सिंस मौर्निंग राम बिहाना देखी पड़ दे थियो अर्थात क्रिया एक निश्चित समय देखी चल दे थियो, Past, Perfect, Continuous. Did, अध्यापिका, के ती मी ही जो चाड़े उठेगी थियो? Teacher, Did you get up early yesterday? Uma, हो, गुरु आमा मा चाड़े उठेगी थिये? Uma, Yes, Madam, I got up early. अध्यापिका, के ती मी ले पाव रोटी रा मक्षन खायो? Teacher, Did you have bread and butter? Uma, हो, गुरु आमा माईले खाये? Uma, Yes, Madam, I did. अध्यापिका, के रजनी ती मरो मा दीवसो आये की थिये? Teacher, Did रजनी come to you at noon? Uma, भईना उनी आइनन? Uma, No, she didn't. अध्यापिका, के यो निवंद ती मले राती लेखेओ? Teacher, Did you write this essay at night? Uma, हुआ ना मै ले लेखी ना तरा मिरो भाईले लेखेओ? Uma, No, I didn't write it, but my brother did. Was, Was, Were, अध्यापक, के ही जो ती मी बजार गय का थियो? Teacher, Were you out for shopping yesterday? रमेश, हो, गुरूबा, मा गय को थिये? रमेश, Yes, Sir, I was. अध्यापक, के ती मी हिडदा हिडदै उस्तक पड़दे थिये नाउ? Teacher, Were you not reading a book while walking? रमेश, फो गुरूबा, मा हिडदा हिडदै पड़दे थिये? रमेश, Yes, Sir, I was reading a book while walking. अध्यापक, के रमा पनी हिडदा हिडदै पड़दे थिये नाउ? Teacher, Was रमा अल्सो रीदिंग वाइल वाड़दे थिये नाउ? रमेश, रमेश, No, She was just listening. अध्यापक, के तिम्रो घरमा तिम्री फुफु गावदे थिये नाउ? Teacher, Was your aunt singing at your house? रमेश, हुआना मेरी बहिनी गावदे थिये नाउ? रमेश, No, It was my sister. राधा, के तीमी अंगरेजी पडदे थियो? राधा, Were you studying English? सुधा, Oh, हामी अंगरेजी शिखदे थियो? सुधा, Yes, We were learning English. Had, Had, के तीमी सिनेमा हेरना गएका थे नाउ? कमला, Had you not gone to cinema? विमल, हुआना मा गएको थिये ना? विमल, No, I had not. रमा, के उसले पसल बंदा गरी सकेको थियो? रमा, Had he close the shop? राधा, हो, उसले पसल बंदा गरी सकेको थियो? राधा, Yes, He had. राम, के उसले ही जो सम्मा तपाई लाई बेटे को थिये ना? राम, Had he not met you तेल यस्टरडे? श्याम, हुआना, ही जो सम्मा उसले मलाई बेटे को थिये ना? श्याम, No, He hadn't. रामन, के ही जो तीमी खेलना गय को थिये ना? रामन, Had you not gone to play yesterday? सुधीर, है ना ही जो मा खेलना गय को थिये ना? सुधीर, No, I had not gone to play yesterday. नरेश, के तीमी ही जो अन्तिम दुई घंटा देखी पड़ दे थियो? नरेश, Had you been studying for last two hours yesterday? रामेश, हो, किना भने मा अफनो काम साके रा? पिक्चर हेरने योजना बनाऊ दे थिये? रामेश, Yes, because I had been planning to see a film after finishing my work. नरेश, तरा तीमी संगा राम पनी किना पड़ी रहे का थिये? नरेश, But why Ram also had been studying with you? रामेश, किना भने उनी पनी मा संगा फिलम हेरने जाने डी भी गर दे थिये? रामेश, नरेश, But your mother was saying that you had been planning to go out with some friends. रामेश, हो, पहिलो हामी तेस्ती सोच दे थियो, तरा पोची प्रोग्राम बदलियो. रामेश, Yes, previously we had been planning something of the sort, but a letter we changed program. इस्मर निये, तू रेमेंबर, अबा हमी past tense का सकारात्मक, affirmative वाक्य हरू बाटा, नकारात्मक negative, तथा प्रस्चन वाचक interrogative, वाक्य बनाऊ छाऊं. नियम उही हो, past indefinite मा, did साहे क्रिया लगाईंछा, past continuous tense मा, was, were, तथा past perfect tense मा, head का पची, निसेदात्मक वाक्य हरू मा, not जोडीन छा, इसते प्रकार ले प्रस्चन वाचक वाक्य हरू मा, इनाई सायक क्रिया, did, was, were, तथा had वाक्य हरू मा, सबेवंदा पहिलो परियोग हुन छन. Affirmative, I ate bread and butter, मैले, पाव रोटी रा मखन खाएं. Negative, I did not eat bread and butter, मैले, पाव रोटी रा मखन खाएं. Interrogative, did I eat bread and butter, के मैले, पाव रोटी रा मखन खाएं? Affirmative, you were reading a book, तिमी पुस्तक पढ़दे थियो. Negative, you were not reading a book, तिमी ले पुस्तक पढ़दे का थिये नाव? Interrogative, were you reading a book, पुस्तक पढ़दे हुनून थियो. Affirmative, you had read a book, तिमी ले पुस्तक पढ़दे सके का थियो. Negative, you had not read a book, तिमी ले पुस्तक पढ़दे का थिये नाव? Interrogative, had you read a book, ये तपाईले पुस्तक पढ़दे नू भायो? Seventh day, साथवो दिन, बविशे काल, future tense, बविशे ता काल को, क्रियालाई पनी अंग्रेजी मुखे चार भेधरू, मा विभक्त गरिये को छा, राम विल स्टडी, राम विल भी स्टडी, राम विल हैव स्टडीड, राम विल हैव बीन स्टडीग, सिंस मौर्निंग, वर्तमान काल रा बूद काल, सरह इनी हरूलाई क्रमस, future indefinite, future continuous, future perfect रा future perfect continuous, भनिन चा, विल शेल, गोविन्द के तीमी खेलने छावू, गोविन्द, विल यू प्ले, राम हैना माँ खेलने छाईना, राम, no I won't, गोविन्द के भोली तीमी आउने छावू, गोविन्द, विल यू कम टोमोरो, राम, हो माँ आउने छू, राम, यस I will come, गोविन्द के तीमी आजा राती, यहाँ बसने छावू, गोविन्द, विल यू बी स्टेंग हेर तुनाइट, राम, हैना माँ फरकेरा जाने छू, राम, no I will, गोविन्द, के शुकरवार तीमी राजा संगा भेट गरने छावू, गोविन्द, विल यू सी राजा ओन फ्राइडे, राम, हैना माँ घर माँ तिम्रो परितिक्सा गरने छू, राम, no I will wait for you at home, विल बी, शेल बी, अमिताव, के भोली तीमी एस बेला रेल मा यात्रा गरी रहे का होने छावू, अमिताव, विल यू बी इन दा ट्रेन एड दिस टाइम टोमॉरू, राकेश, हो माँ एस बेला कानपूर पुगना लागे को होने छू, राकेश, यस, I will be, अबाउट टू रीच कानपूर एड दिस टाइम, अमिताव, के हामी भोली एस बेला म्याज खेली रहे का होने छाई नौू, अमिताव, शेल वी नॉट बी प्लेइंग मैच एड दिस टाइम, राकेश, हो एस बेला म्याज खेली रहे का होने छाऊू, राकेश, यस, अफकोर्स, वी विल बी, अमिताव, के हामी बारंबार काटमांडू आई रहने छाऊू, अमिताव, शेल वी कमिंग तू काटमांडू अगें एन अगें, राकेश, भई ना, हामी बारंबार आउने छाई नौ, राकेश, नो, वी वोंट बी, विल हैव, शेल हैव, मिनाक्सी, के उनी गई सके की हुने छिन? मिनाक्सी, विल शी हैव गॉन? रजनी, उनी गई सके की हुने छाईनन? नो, शी वोड़न्ट हैव, मिनाक्सी, के तीमी अगामी महिना सम्मा काटमांडू बाटा, आई सके की हुने चाओ? मिनाक्सी, will you be back from Kathmandu by next month? रजनी, हो, तेस बेला सम्मा आई सके की हुने चाओ? रजनी, yes, I should be back by then. मिनाक्सी, भोली एस बेला सम्मा तीमिले परिक्सा दे सके की हुने चाओ? मिनाक्सी, you will have taken your test by this time. रजनी, हो मैले, आफनों जीवन को एक महत्रपून अध्याए समाप्त गरी सके की हुने चाओ? रजनी, yes, an important chapter of my life would be over. मिनाक्सी, के तीमिले अगामी वर्षा दसों शरेणी पास गरी सके की हुने चाओ? मिनाक्सी, will you have passed 10th class examination by the next year? रजनी, हो मा तब सम्माँ दसों शरेणी पास गरी सके की हुने चाओ? रजनी, yes, I should have passed it by the time. मिनाक्सी, के चुनाव मार्च सम्माँ भही सकने चाओ? मिनाक्सी, will the election be over the March? रजनी, फो चुनाव मार्च सम्माँ भही सकने चाओ? रजनी, yes, the election will have complete by March. मिनाक्सी, के तिम्रा भही कनाडा बटा आई सके का हुने चाओ? मिनाक्सी, will your brother have returned from Canada? रजनी, हैना उनी कनाडा बटा आये का हुने चाइनन? रजनी, no, he would not have. विल हैव बीन, शेल हैव बीन? प्रभाद के भोलिती मी एस बेला सुती रहे का हुने चाओ? प्रभाद, will you have been sleeping tomorrow at this time? सुधीर, हैना सायद मा एस बेला पड़ी रहे को हुन्चू? सुधीर, no, probably I shall have been studying at this time. प्रभाद, अनी तिम्रा भाई राजीव के गरी रहे का हुने चाओ? प्रभाद, and what will your brother राजीव have been doing? सुधीर, उनी काटमांडू जानी तयारी गरे का हुने चाओ? सुधीर, he will have been preparing to leave for काटमांडू. प्रभाद, के एजबेला प्रहरी पकेट मार संगा जीरह गरी रहे का हुने चाओ? प्रभाद, will the policeman have been introgating the pickpocket at this time? सुधीर, हैना उनी गस्ती लगाई रहे का हुने चाओ? सुधीर, no, he will have been on his round. करकें पकाओ जनी चाओंू.